सातों जहानों के बीच की सुरंग है गर्भ नारी का। कायनात में तुम्हारी हाजिरी लगाने का इकलौता रास्ता। मुश्किल पड़ी इतनी कि आसान हो गई, महज लफ्ज़ तो नहीं ये। मातृत्व के बारे में, उसकी महत्ता के बारे में समझाने वाली इतनी प्यारी पंक्तियाँ मम्मा की डायरी नामक किताब से हैं। मम्मा की डायरी की लेखिका हैं अनु सिंह चौधरी जी। अनु सिंह चौधरी जी फिल्मकार, पटकथा लेखिका, अनुवादक, पूर्व पत्रकार भी रह चुकी हैं और मुझे लगता है कि इनके द्वारा रचित ये दूसरी किताब मैं पढ़ रही हूँ, क्योंकि इससे पहले मैंने भली लड़कियाँ बुरी लड़कियाँ किताब को पढ़ा था और आ, मुझे काफ़ी आनंद मिला है उस किताब को पढ़कर, काफ़ी जानकारी मिली है स्त्री के बारे में, उनकी जो विचार हैं वो जानने को मिले हैं। काफ़ी बेहतरीन किताब थी वो भी और उसकी समीक्षा मैंने अपने चैनल पर करी है, आप उसे देख सकते हो मेरे चैनल पर जाकर। उससे पहले मैं आप सभी को मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अगर आप हिंदी किताबें पढ़ने का शौक़ रखते हैं तो ये चैनल आप ही के लिए है। इसमें मैं किताबों से संबंधित जो किताबें मैं पढ़ती हूँ उसके बारे में रिव्यू देती हूँ। कृपया मेरे वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। दोस्तों, वैसे तो किसी की पर्सनल डायरी पढ़ना अच्छी बात नहीं है, लेकिन ये मम्मा की डायरी है, इसे कोई भी पढ़ सकता है, चाहे पुरुष हो या फिर स्त्री। इसमें लेखिका ने या यूँ कहें वर्तमान स्त्री के माँ बनने पर अनु उसके अनुभव या फिर तजुर्बा है। माँ बनने के पूर्व किसी स्त्री के दिमाग में क्या विचार चलते रहते हैं या फिर उसे कितनी तैयारी करनी चाहिए, उस पर भी यह किताब चर्चा करती है। साथ ही मदरहुड यानी माँ बनना उसका फैस खुद का फैसला होना चाहिए, यानी स्त्री का खुद का फैसला होना चाहिए। समाज सोचता आया है कि आज तक कि माँ बनने पर ही एक स्त्री संपूर्ण या परिपूर्ण मानी जाती है। इस विचार को लेखिका ने खारिज किया है। गांव की माई से लेकर माँ, मम्मी, मम्मा तक का जो स्त्री का सफ़र है उस पर भी लेखिका ने नज़र दौड़ाई है। गांव का परिवेश के बारे में भी लेखिका ने बात बात की है। इसमें गांव में जो स्त्रियां हुई होती हैं या फिर गांव की जो पुरानी स्त्रियां थी उन, उनकी क्या समस्याएं थी उस पर लेखिका ने लिखा है। साथ ही पिता के साथ अनुसिंह चौधरी जी के किस प्रकार संबंध थे उस पर भी यह किताब बात करती है। और कुल मिलाकर हम यूँ कहें ये किताब केवल गांव की स्त्रियों के बारे में ही नहीं बात करती, बल्कि जो शहरी माताएं हैं या फिर शहर में रहने वाली जो वर्किंग वुमन है, साथ ही माँ है तो वो किस प्रकार वो अपनी बच्चों की परवरिश करने के साथ साथ काम काज जीवन में किस प्रकार वो समस्याओं को या फिर कहीं चुनौतियों का सामना करते हैं, करती हैं, उन पर भी ये किताब बात करती है। कुल मिलाकर एक शानदार किताब है। इसमें लेखिका के अपने अनुभव हैं। इसे पढ़ने के पश्चात हमें लगेगा कि स्त्री के बारे में या फिर माँ हैं, उनके बारे में हमारे विचार बदल जाएँगे, उनके लिए हम सोचने के लिए मजबूर हो जाएँगे। अगर मैं अपनी कहूँ जिस जिस दिन से ही ये किताब मैंने पढ़ी, पढ़ना शुरू की थी, दो दिन में ये किताब मैंने पूर्ण करी है, क्योंकि इसके साथ आप एक तरीके से आपका कनेक्शन बन जाता है, अटैचमेंट हो जाती है इस किताब के साथ। तो मैंने ये किताब किंडल में पढ़ी थी, उसके पश्चात मैंने इस किताब को ऑर्डर किया क्योंकि ये मुझे लगा कि ये किताब मेरे बुक शेल्फ में होनी चाहिए। एक शानदार किताब है ये। इसको मैं समेट नहीं सकती क्योंकि इसमें एक स्त्री के अलग अलग विचार अलग अलग अनुभव हैं। इसे आप पढ़कर ही महसूस कर सकते हैं। दोस्तों, मम्मा की डायरी को लेखिका कालजयी रचना नहीं मानती, ना ही इसे एक पेरेंटिंग गाइड कहती हैं, लेकिन फिर भी परिवार हमारे लिए क्या करता है, क्यों हम परिवार बनाते हैं, इन सारी समस्याओं के बीच में बच्चों को किस प्रकार पालना चाहिए या फिर उनकी परवरिश कैसे करनी चाहिए, क्या हमारी पीढ़ी ही इन समस्याओं से उलझ रही है या फिर पुरानी सदी से ही ये समस्याएँ देखने को मिली हैं, इन सब पर उन्होंने विचार करते हुए किताब लिखी है, क्योंकि बीच बीच में लेखिका ने गाँव के संदर्भों का भी जिक्र किया है। दोस्तों, इस किताब में मुझे खास करके काफ़ी जो लाइन्स हैं इसमें, जो हर एक कोटेशन मुझे बहुत कोटेशन मुझे पसंद आए। कुछ मैं आपके सामने रखना चाहूँगी कि मातृत्व यूँ बदल देता है आपको थोड़ा बाहर से और बहुत सारा बेहतर से। जो सृजन साझा है तो उसकी चिंताएँ भी साझी होनी चाहिए। औरत नेचुरल मदर होती है, उसने माँ बनने से पहले बेशक कभी बच्चा ना संभाला हो, लेकिन हाथ में अपने नवजात को थामते ही स्तनपान से लेकर नहलाने धुलाने का काम उसे खुद ब खुद आ जाता है, लेकिन बहुत कम पुरुष नेचुरल फादर होते हैं। एक और कोटेशन है दोस्तों, माँ बनने के बाद आपकी अपनी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, आपके अपने शौक़ नहीं होते, आपकी अपनी ख्वाहिशें नहीं होती, कोई वक्त आपका अपना नहीं होता। कम से कम आपके आसपास के परिवार और समाज ने आपके लिए यही तय कर रखा है और एक माँ के तौर पर उन नियमों को बिना शर्त पालन करने की उम्मीद आपसे की जाती है।
एक और कोटेशन है, औरत गजब की एडेप्टेबल होती है, हर हालात में अपने लिए रास्ता बना लेती है। तुम चाहोगी तो अपने लिए रास्ता निकाल लोगी, शिकायत मत करो। तुम्हारी ज़िंदगी तुम्हारी अपनी चुनी हुई है, जो बदल, बदला जा सकता है उसे बदल डालो, जो नहीं बदल सकती उसे स्वीकार करो, लेकिन शिकायत मत करो। तो ऐसे कई सारे कोटेशन है जो मतलब आपको सोचने के लिए मजबूर करें। लेखिका ने केवल अपनी ही बात नहीं करी है, इसमें कई किस्म की माँओं के बारे में, यानी अलग अलग तरह की अलग अलग टाइप की माँ जो होती हैं उनके बारे में भी उन्होंने लिखा है। देखिए, हम में कई किस्म की माएँ होती हैं। जिस किस्म की माँ का सबसे सहज रिश्ता बच्चों के साथ बन जाए, उस किस्म की माँ को बचा लेना चाहिए अपने भीतर। जो माँ अपनी तमाम बेचैनियों के बावजूद खुद को बचा लेती है, वो कई ज़िंदगियाँ बचा लेती है। एक और वाक्य है जो मुझे पसंद आया, एक बच्चे की ज़िंदगी में उसकी माँ की जगह कोई नहीं ले सकता। अपनी जगह पर माँ जितनी मजबूती से जड़ से टिकी रहती है, वहाँ से ऊपर उठने वाली शाखाएँ उतनी ही मजबूत होती हैं। देख सकते हैं कि दोस्तों कि माँ का मजबूत रहना एक बच्चे की शक्ति हो सकती है। अंत में यही एक कोटेशन के साथ मैं अंत करूंगी। माँ की बेचैनियों की वजह पूरी ज़िंदगी बनी रहती है, क्योंकि माँ के लिए उसके बच्चे कभी बड़े नहीं होते, ना कि उसकी ज़रूरतें ख़त्म होती हैं। बच्चे के लिए चिंतित रहना उसकी फितरत है, अपने लिए चिंतित रहना भी, अपने पति अपने परिवार के लिए भी। चिंता स्त्री का जन्मजात गुण है। सो, इतने प्यारे किताब के साथ मैं आज ये वीडियो एंड करूंगी। I hope आपको ये किताब पसंद आई होगी। एक और किताब के साथ बहुत जल्दी आपके सम्मुख हाजिर हो जाऊंगी। तब तक मेरे वीडियो को देखते रहिए, किताबें पढ़ते रहिए और वीडियो को शेयर लाइक ज़रूर करें। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ कृपया सब्सक्राइब करें।